बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी ने आज अनूपगढ़ और फलौदी में हुई राहुल गांधी की सभाओं पर तंज कसते हुए कहा कि चुनाव के समय राजस्थान आते हैं और बड़े-बड़े वादे करके फिर पांच साल गायब हो जाते हैं। जनता की सुध नहीं लेते। चुनाव के समय फिर वही पुराने वादे और नारे कांग्रेस की पहचान बन चुकी है। जनता सब समझ चुकी है, अब किसी झांसे में नहीं आने वाली। प्रदेश की जनता ने विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को उखाड़ फेंकने का काम किया और लोकसभा चुनाव में भी सभी सीटों पर प्रचंड बहुमत से भाजपा का कमल खिलाने की तैयारी है। जोशी ने कहा कि देश में फिर से चुनावी मौसम आ गया और राहुल गांधी फिर से जनता को गुमराह करने के लिए पूरे विश्वास के साथ झूठ बोल रहे हैं। तीस लाख युवाओं को सरकारी नौकरी देने की बात करने वाले राहुल गांधी बताएं कि राजस्थान के युवाओं को बेरोजगारी भत्ता और रोजगार देने का वादा पांच साल में भी पूरा क्यों नहीं कर पाए। पेपर लीक का रिकॉर्ड बनाकर उसके भविष्य से खिलवाड़ क्यों किया गया। किसान और गरीब के कल्याण की बात करने वाले राहुल गांधी ने यह क्यों नहीं बताया कि आजादी के बाद पचपन सालों तक देश पर राज करने वाली कांग्रेस ने इतने सालों में किसान और गरीब कल्याण के लिए वादे और नारे देने के अलावा क्या किया। सत्ता में आने के लिए हमेशा सनातन का अपमान किया, राम मंदिर का विरोध किया, देश को जातिवाद, आतंकवाद, भ्रष्टाचार और परिवारवाद दिया। जनता को सिर्फ वादे और नारे दिए, जनकल्याण और राष्ट्र निर्माण के लिए कुछ नहीं किया। जोशी ने कहा कि दो हज़ार अठारह के विधानसभा चुनाव के समय राहुल गांधी ने राजस्थान आकर दस तक की गिनती बोली और सरकार बनने के बाद इतने ही दिनों में किसानों का कर्जा माफ करने की बात की थी, लेकिन सरकार बनने के बाद न किसानों का कर्जा माफ हुआ, न उनकी सुध ली। प्रदेश का किसान आत्महत्या करने को मजबूर हुआ। उन्होंने कहा, क्या कारण है कि किसानों को मजबूती भाजपा की सरकार में ही मिली। किसान सम्मान निधि, फसल बीमा योजना, किसान क्रेडिट कार्ड जैसी अनेक योजनाओं को लाभ भी किसानों को भाजपा की सरकार में ही मिला है। मोदी सरकार में पच्चीस करोड़ लोग गरीब रेखा से बाहर निकले और कांग्रेस के लिए गरीबी हटाना अभी भी सिर्फ चुनावी नारा बना ही हुआ है। देश की जनता ने कांग्रेस के पचपन साल और मोदी सरकार के दस सालों के अंतर को देखा और महसूस किया है कि जनता समझदार है, किसी बहकावे में नहीं आने वाली। जोशी ने कहा कि अब प्रदेश में डबल इंजन की सरकार का फायदा जनता को मिल रहा है। विधानसभा चुनाव के समय भाजपा ने जनता के बीच में जिन कामों को प्राथमिकता से करने का संकल्प लिया था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में डबल इंजन की सरकार बनते ही मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने उन पर काम किया और जनहित में महत्वपूर्ण निर्णय लेते हुए उज्ज्वला गैस कनेक्शन चार सौ पचास रुपए में देना शुरू किया। केंद्र सरकार के साथ ही राजस्थान सरकार ने भी किसान सम्मान निधि के छह हजार रुपए देने का निर्णय लिया, जिसके पहले किस्त दो हजार रुपए भेजना भी शुरू कर दिया है। आंगनवाड़ी बहनों का मानदेय दस प्रतिशत बढ़ने का निर्णय लिया। एंटी रोमियो स्क्वाड और एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स का गठन किया। पेपर लीक मामले में एसआईटी का गठन किया, जिससे पेपर लीक पर युवाओं का भविष्य खराब करने वाले अब सलाखों के पीछे पहुंच रहे हैं।
पेट्रोल और डीजल के दाम कम किए हैं, ईआरसीपी और यमुना जल समझौते जैसे असंभव काम भी पूरे किए हैं। जोशी ने कहा कि बीजेपी की मोदी सरकार में जनता ने सपनों को पूरा होते हुए देखा। एक तरफ वो पार्टी थी जिसने एक परिवार को ही देश मानकर काम किया, तो दूसरी तरफ बीजेपी की मोदी सरकार है जिसने देश को ही परिवार मानकर गरीब, किसान, महिला और युवा सहित समाज के हर वर्ग के उत्थान के लिए काम किया है, देश को मजबूती प्रदान की है। इसके साथ ही मुफ्त इलाज मिला, मुफ्त राशन मिला, गैस कनेक्शन मिला, हर घर में नल से जल पहुंच रहा है, बिजली पहुंच रही है। भारतीय जनता पार्टी के पास नीति, नेता, नियत, कार्यक्रम, कार्यकर्ता और राष्ट्र के प्रति समर्पण भाव है, जबकि दूसरे राजनीतिक दल एक परिवार की पार्टी बनकर रह गए हैं, जिनके पास ना नीति है, ना नेता है, ना कार्यकर्ता है और ना कार्यक्रम है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश ही नहीं दुनिया के लोकप्रिय नेता भी बन चुके हैं, इसलिए फिर एक बार मोदी सरकार आना तय है। अब की बार 400 पार आना तय है।